प्रफूलाम् वोदिहि स्मीतरुचिरपुर्णेंदू अधना प्रफूलाम् वोजन्माच्छदसद्रशः शोभाक्षियुगला क्रीपापारावार स्रीतसकलजीवाती सुखदो महास्रेयो मुर्ति जयति सहिनारायन मुनि वर्निवेश्यरमनियादर्शनम् मन्दहासरुचिराद्नना भुझ। पूजितम्सुर्णरोतमेरमुदा धर्मनन्दनमहं विचिंतय। ओम्य वतारिने स्री स्वामिनारायनायनमो नम। ओम्स्री हरिकृष्नायनमो नम। ओम्स्री पुर्नपुरुषोतमायनमो नम। बोलो स्री स्वामिनारायन भगवाननी। स्री हरिकृष्न महराजनी। स्री गणश्या महराजनी जे। बदाई भक्तों ने थे जये स्वामिनारे। शद्गुरु आधारनन स्वामि स्री हरिच रित्रनु सागर गरंथनी अंदर। पूर बीजुने तरंग 41 एमा छेल्ले कथा यम लखी स्वामी ए के महराज फरता फरता जगन्नात पूरीने विशे आवेशे जगन्नात पूरीने विशे जे असूरो छे साधुना वेश्मा ए साधुना वेश्म नी अंदर रहेला असूरो ने परस्पर मोह उपजावी लड़ पूरी जे हता एवदाई भगवानना ध्यामने पामया आसूरी जे हता एवदाई नरकने पामया भगवान केछे सहन करवु एज साधुना धर्म छे अवी घनी बदी महराजे सुन्दर वातो करी आगड आधारनन समी लखे छे औने मुकतानन समी उत्तम राजाने कथा आवे छे पूर्विजु तरंग बेतालिश। सुचरित्र अब कहत हो सुनहान रूपति दीर। यांको स्रवन सुनत जन मेटत भव की पीर। श्रीहरी इंद्र दिम्न सरोवर्थी ये समये चालता थे। पछी ही दक्षिन भारतनी यात्रा करवानो द्रण संकल्प कर्यो। हे धेर उत्तम राजा हावे ते चरीत्र तमारी आगण कहुछू। ते तमे सांब्डो। जेने मनुष्यो कांथी सांब्डे तो मनुष्यने आ संसार सबंधी बधी पीडा टड़ी जाई छे। शद्गुरु स्री मुक्तानन स्वामिये श्रीहरी ना अम्रूत्रस भर्या चरीत्र जे कया छे। ते चरीत्र ने सांब्डे पछी जेते बीजाने संब्डाव छे। तो ते ततकार परंपद मोक्ष ने पाम से। फाइदा माचे आमारे। आपड़े तो महराज ने मुटा पुरुष ने मड़्या त्यार्थी आपड़ा कल्यान तो थाई रिया। परंथु आ चरीत्रो आधारनन स्वामियें लखे छे। के जे कोई आ चरीत्रोंने वांची ने बीजाने संब्डाव छे। तो ए परंपद मोक्ष ने पामसे। आणो अर्थे छे? आ चरीत्रणे सांब्डया पच्छी सब्द केट्लो सरस लकर सांब्डया पच्छी। केवावद अनू न थि लक्यू? सांब्डया पच्छी जे ते बीजाने संब्ड़ाव छे। ले स्रोता ओए नित्य मारें तमारे उपन स्रोता छो मुक्तानन स्वामी एकज वक्ता छे आपड़े बदाए आ चरीत्रों ने मुक्तानन स्वामी पासे दी सांब्ड़या पछी पाछा बिजाने केवा जोईए के महराजे आउँ चरीत्र कर्यू आजे कथामा आभी वात आभी हती महराजना चरीत्रों बिजानी आगड़ केवा थी पोते सांब्ड़ेला जे छे ए बिजानी आगड़ केवा थी सेहजे सेहजे जीवस चोखो थी जे भगवान सबंदी वातो पोते जे सांब्ड़ी छे बिजाने आगड़ करवा थी सेहजे जीवनी उन्नती थाई कारण के एक वात बोव नक्की छे एकांत मा बेसीन आपने माडा करता होई तो कदाच वृत्ती भगवान मा होई अथवा न होई ध्यान करता होई तो पन वृत्ती भगवान मा होई अथवा न होई अरे एकला वाँचता होई ये तो पन वृत्ती बिजे जवानो चांसिस छे परंतु ज्यारे तमे कोई ने वाद करता हशो त्यारे ओटोमेटिक आपणी वृत्ती पने वाद मा रेशे अने सामेवाडानी वृत्ती पन आपणी वाद मा रेशे शब्द ये मानस ने गड़े छे मानस एटले मन मननु गडतर शब्द थी छे जेवो शब्द सामड़े येवो मन मा तरत संकल्प उठवा माड़े विशय युक्त सब्द सामड़े तो विशयो स्फुर्वा लागे भगवान सबंदी सब्द सामड़े भगवान स्फुर्वा माड़े हाँ ममुक्षू हो जोईए नही तो जगत नो जे भोगी जीव छे जगत मा जे लप्टाएलो छे एने भगवान सबंदी गमेटला तो एने जगत जुबू थाई पन आपड़े जे मुमुक्षुओ छी एने भगवान सबंदी सब्द मढशे तो एना विचारो भगवान सबंदी थवा माणशे एने आत्यांति कल्यान आज जनमेज करू छे एवा सब्द मढशे तो एव अटोम्टिक एव थवा माणशे माटे वातो करवानो औने सांबढ़वानो आग्र अती से भगवानना भगतोय राखो जोई ए सांबढ़वानो पन राखो जोई ए औने वातो करवानो पन राखो जोई बहुम पक्कु थसे तमे प्रयत्न करो जे वातो तमे कथा दर्मियान सांबढ़ो छो जे चरीत्र तमे काले कोई पन बे व्यक्ति ने की एक व्यक्ति ने करवी के कथा मा आभी आभी वात आभी ती तमारा कुटुम परिवार मा तमें एका बीजाने जवातो करो क्या हालो गईकालनी कथा नी अंदर सु आवी तू तो एक जन एक वात के ठाकुर जमडता जमडता करो वात बीजा व जे बे एकी दिवय शिवाईनी त्री जीवाद के कथानु आखो मनन पन थही जशे तमारू बोजन पन ब्रह्म मही थही जशे अने सहजे शहजे वृत्ति भगवन मा रहती थशे अन आ वात हम जाई जशे कि जे इस्वामिय लख्यू छे एक खरेखर सास्त्रमा लख्यू छे यह सत्यत छे शास्त्रमा लखेलू सत्य छे अनुभव मा एटले नथी आवतु कि आपड़े रस्ते चालता नथी जो चालिये तो तरत अनुभव मा आवे अवे जो मन्तवय बदा याद राखे छे कथा दर्म्यान आवेला मूड मूड पोईंट ये पन गणा भगतो रिसर्च करीन लखीन बदान मोकले छे अन्य गणा बदा भगतो जाते पन स्वयम सोधीने लखी शके छे कही शके छे तो ये बाजुनू मानस आपड़ू गढ़ायू तो यहू थायू हावे एवू मानस गढ़िये कि जे मंतविया आपड़े तयार करिये छे जे वातने आपड़े तयार करिये छे ये जे चरीत्र छे एने डिटेल थी कोई जेनी साथे जे सांबड़ी शके वावे एनी साथे 20 एवातने वागोडिये के गही काले कथामा आवितू आजनी सवारनी कथामा आ चरीत्र महराजे करीतू बहु फेर पड़शे कोई करी जोसे आ रोकड़ी वाच्छे कोई आवो प्रयत्न एक महीनों करशे तो एक महीनामा एना रदैमा धर्खम परिवर्तना आवसे थोड़ू गणू नहीं एना आत्मानी उन्नती जबर जस्त थसे हाँ अभिमाने रहीत थाई बिजा कोई न उपदेश देवा माटे नहीं बिजाने काईक मने वदारे याद रियू छे के उउँ बहु वांचू छू के सामडू छू एवू बतावा माटे नहीं पन केवड अपड़ा आत्मानी ए वात फरी ने फरी संबड़ाई एना माटे जो हू करीशू तो तरतस खबर पड़ शे क्या वात नू किटली ताकाच छे अई आगल आधारन स्वमी लखे छे मुक्तानन स्वमी जे चरीत्र कया छे ये चरीत्र ने जे सामड़या पछी बिजाने परंपद मोक्ष्ने पामसे क्यों शेलू तप नहीं करवानू धारनापणना चांद्राय ना दीक नहीं करवानू एवू ना किदू माला करवनी ना किदी एकपगई उभरेवा ना किदू केटलू शेलू किदू मुक्तानन स्वमी जे चरीत्र कीदा चे ये ने हांबड़ो बीजाने हम्बड़ाओ स्वामी आउ किदू छे आधारन स्वामी आउ लख्यू छे हरी चरितरनां सागर एटले मुक्तानन स्वामीनी वातो छे आतो जेम गुनादितानन स्वामीनी वातो छे जेम गोपाडन स्वामीनी वातो छे जयम अध्भुतानन स्वामीनी वातो छे, यहम हरी चरित्रम सागर एडले स्द्गुरु मुक्तानन स्वामीनी वातो, मुक्तानन स्वामीना चरित्रो यह नाथी भरपूरा ग्रंत छे श्रीहरी एका की थही ने चालया, त्यारे जगन्नात पूरी नी घटना थी श्रीहरी ना मनमा कॉलोग खेद रहतो अतो, वर्नी ने वनमा रेवा नी रूची रहती पन सेर्मा रेवा नी रूची क्या रही थती नहीं, स्रीजी महाराद ने त्यां थी एका की चालया, आई चरीतर लखियु शे महाराज एकला चालया, महाराद ने बहुत दूख थयू, अती रदैमा थोड़ो उदवेक जेवू थयू, जगन्नात पूरी नी घटना ने स्रीजी महाराज याद करे चे जता जता, त्यारे महाराद रदैमा उद्वेक थाई छे, कारण के जगन्नात पूरी ने विशे शान्ती नोती, जगन्नात पूरी मा जे वैराग्यों सामा सामी कपाया, मराया, एबदी जे घटना छे, एबदी याद आउता स्रीजी महराद ने घनू रदैमा खेद थाई छे, स्रीजी महराद सांती प्रियो छे, आपड़ा घरमा पन कलह हो छे, कलह हो छे, तियां स्रीजी महराद नुथी, कलह जेना घरमा होई, कलह जे परिवार मा होई, कलह कोई पन जग्या होई, कोई आस्रम मा होई, त्यागीन होई, ग्रहीन होई, जया कलह हो छे, तियां थी भगव भागे छे जे सांत रदैवाड़ा व्यक्तियों छे जे सांती प्रियों छे जहने काई पीता आवड़े छे गड़ता आवड़े छे डाटी देता आवड़े छे पीजता आवड़े छे वीजाने समझता आवड़े छे छोड़ी देता आवड़े छे त्यां महरादनों वास छे पन्त में हवार उठो त्यार थी वासन पछड तो ओई एक बाज उपर सोफा तोड तो ओई एक बाज उपर टूबलाइट तोड़ता होई एक बाज उपर जहमतें बोलता होई तो भगवान ना थी भागी जाए झे करनके भगवान ने गम्तूज न थी जगन्नात पूरी ने याद करता पन महाराधना रधय मा उदवेक थाई जगन्नात पूरी ने गटनाने याद करता महाराध दुखी थेज़ महराज नो तो वन मा रेवानीज रुची कारण के वन मा रे एटले कोई उपादी नई निया कल ना थाई उपादी ना थाई कोई साथ कोई इर्षा करवा ना आवे कोई न काई नडिये नई महराज के आपड़ा तो वन ने पवरव तेमा गमे नदीनों काठो होई तिया महाराज के गमे आवीच सदाई रुची रहे छे पन महाराज के में वस्ती मा रहा छे सेर मा रहा छे जीवना कल्यान ने अर थे वाकि पोता ने रुची तो एवी छे मेडी मोल यावास मारेवू ते जाने कारा गुरुह जेवू मेडी मोल मेल आवास एनी अंदर जे रेवू एतो कारा गुरुह जेवू एतो जेल मा रेता होई नेवू लागे महाराज के परवत उपर नदीने काठे ए मस्ती नी अंदर तियां भगवार्नों ध्यान बजन थाई एवू वस्ती नी वच्चे न थाई महाराज ने आवी रुच्ची यती एटला महाराज ने वू गम तू महाराज दक्सिन दिशामा निकड़या छे अईया गड़ एक वाद ने नोद लेवा जेवी छे के ग्रंथों नी अंदर केटलीक वातो अध्या हरपन होई छे महाराज नी साथे आ ग्रंथनी अंदर ये वातनो उल्लेख नथी आउतो परन्तु बिजा ग्रंथों माँ छे महाराज ना वन विच्रणनी लिलाओ दर्म्यान के महाराज जारे कपील आस्रम थी निकड़या छे कपील मुनीना आस्रम माँ थी त्यारे महाराज एक घंगोर जंगल नी अंदर थी पसार थाई छे त्यां थी एक गाम आवे छे गामनी अंदर जारे महाराज जाई छे त्यारे त्या ये गामनी अंदर बे साधू रहता होई छे एक साधू त्याग आश्रमी औने बीजा साधू ग्रहस्त आश्रमी एक ग्रहस्त आश्रमी जे छे एने बे दिकरी ओछे न एक दिकरो छे एक पत्नी छे ओला जे त्याग आस्रमी साधू होता जे महंत एनो आस्रम और एनो मंदिर जुदू होतू, ग्रहस्त आस्रमी नुँ क्रश्न मंदिर जुदू होतू, महराज ओलो जे त्यागी होतो, महंत, एना दरवाजा उपर जाई छे, अने महरादनु स्वरूब जोईने, महरादनु सु गया, रोकाया, महरा तो लुखु सुखु, क्यारेक जमे, क्यारेक न जमे, इनने बहु भाव थियो महंत ने, महंत नित्य राम कथा करे, और ओला जे महंत, जे ग्रहस्त आसरम यानी बे दिकरियों कथा हां बढ़वावे, और ज्यारे कथा करता होई महंत जी, त्यारे क्यारे क्यारेक रामायन नी अंदर कोईक चौपाईना अर्थ एवा कठी नावे त्यारे महंजी अगडब बगड़म करदे अवे ओली बे दिकरियों काई खबर ना पड़े पन निलकंड वरनी इन खबर पड़ेले निलकंड वरनी जोयू महाराज जोयू काब ये कन्याओ बेठी छे एले महाराज वला बावाजिन पुछियू क्या आकोन छे बेबाड़ाओ तो कहीं एक बीजा सादूरे छे ग्रहस्त संजोगी छे और येमनी बे दिकरियों छे कथा हां बड़वा आवे छे एमाँ पाची रामायन कथा सरू करी महाराज के ओक आम सांबड़ सूत में कथा करो कथा करी एमा काईक पिली दिकरियों कोई अर्थ पूछियो रामायन चौपाई मां अने आ बावाजी पोतानी अब राखवा हारू नथी आवड़तू अग्ण्यान होई ए वातने स्विकारी लेविक मने आनी खबर हजू नथी अथवातो आ वातमा हूं उंडो उत्रेलो नथी आवू स्विकारी लेवू बहु कथन से ग्ण्यानी खरेकर हाचो ग्ण्यानी एज छे के जेने पोताना अ ग्ण्यानू आटली वातमा अग्ण्यानी छू एनी जेने खबर होई ने येज ग्ण्यानी केवाई गमेटली वातो करता होई ए गमेटला कल्लाक करता होई एनो अर्थेवो नथी होतो के संपुर्ण ये सब्द ने ग्ण्याता होयज सास्त्रने ग्ण्याता होयज एवू ज अगवान और मोटपानी क्रूपथी सब्द ब्रह्म सम्झा Nich छे शब्द ब्रह्मने समझाया पछीज परब्रह्म पन समझाई छे अने परब्रह्मने जारे समझे छे त्यारे परब्रह्मने धारी शके येने लायक बने छे अने परब्रह्मने जारे धारी ने लायक बने त्यारे नी वृत्यों परब्रह्ममा स्थीर थाई छे अन ज्यारेनी वृत्यो स्थीर थाई छे त्यारे ये ज्ञानी थाई ओके वाई ज्ञानी तेने गनिये जेने हरी मुर्तिनु ज्ञान छे तेविना बकवाद बिजु ते जान जो मोटु ज्ञान छे जहने मुर्तिनु ग्ण्यान थाई ग्ण्यानी बाकी बदो बकवाद छे पांच कल्लाक बोलिए, दस कल्लाक बोलिए, के वीस कल्लाक बोलिए मुर्तिना ग्ण्यान शिवाई, मुर्तिने राख्या शिवाई, मुर्तिने भुली ने मुर्ति मा थी पसार थया वीना मुर्ति ने नजर सामे के रदय मा के शब्द मा के वृत्ति मा राख्या शीवाई जे काई चे बदो बकवाद चे एउँ चे उला महंजी कथा तो का ये ने पूरी सब्दनी खबर ने अगडम बगडम खरती दो निलकंटवर्णी हस्या उजडवर्ण मा एरंडो प्रधान बदाय मुरख बैठावई ने निया पसी तमारो बदुई डोलकू आले पन ब्या विद्वान बैठावई और पच्छी काईंक बोलवानू होय तो विचारिन बोलू उपड़े उपड़ाक कर्या पनाधक के महराज हस्या लागांister निलकंटवर्णी ब्याठाई आने अगडम बगडम आर्थ करे आन, इटले महराज अउस्वा लागा सोचो तमें तेरे निलकंठ वर्णी के महंजी जो तमें कोहतो हूँ एनो साचो अर्थ करी बताऊ तमारी आग्ने ओई तो आपन एक विवेक छे आपनने तो आवड तू होई अवे एवू ना होई आऊ होई एक मरियादा छे निलकंठ वर्णी ना जीवन माती घनुशिक वर्णूश तमें जो कोहतों अर्थ वैं अर्थ करी बताऊ कान evalu के वकता तो तमें छोओ तियारे पिला महन जी के बोलो सरमे धर्मे आतो के उपड़े निलकंट वन्नी अर्थ करे नुली दिकरियोन हा पड़ी गें दिकरियोन खबर पड़ी गें के आ महन जी तो केटलुई खोटू हम जावी देवाच गेर जेन पोताना बापाने गिदू के बहुँ सुन्दर एक जोगी आव्याचे सिवजी जेवा लागे छे अरे माथे जटा छे एनी आखोनी अंदर थीत अम्रूत वर्षे छे एनना जोया करवानी जिच्छा थाई छे मानीलो के आपड़ी भक्तीने वस्थे इन जाने क्रश्न पोते आव्या हो एव लागे छे बापा एने आपड़ा मंदीर मा लेयाओने ओला बावाजी छे एने निया छे आने हामड योटला एए ने नो दीक्रो जैराम दास나े बदाई ऊपड़े आ महराज ने के आवओ मार गेरतियार महराज के तमारे महंत नी रजाले वी पड़े करण के आ महंत त्मने आशेत अमे आशे simplicity महंत ने पूछे का या思न आपड़ा तो नो छे जवान ¿ लांको च? डुझे, लेए निल्कन्ढवर्निने महारत जोश्तिक provided निल्कन्ढवर्निनय आन्वत्व उनिंसी उन्दाफ। क्रश्ण ने थाड धरावता पेला निलकंड वर्नी ने थाड धरावे आऊ थवा लग्यों जहीरामदास नित्यो तड़ाव माथी कमड काकडी लयावे महराज ने आपे महराज ने जमे अने महराज पची एक दिवस पूछे के जहीराम तो आ गमड काकडी क्या थी लावे थो अई नजीक माए एक तड़ावुछे नयाथी लावुछे कौण-कौण अत्या तो हांच पड़ी काल आउशू, हालोन वर नी गेर, ना छोकरा बीक लागे, महाराज के ना, नवका विहर अमार तो करवोच छे, उला बेन नोतु जोओ, जैरम दास नेना मित्र ने, पन्तोय आवे अनी माये की देलुगाने छोडता ने, येटले ग्या, आमना हामे का ठेक गया, एटले ओला बेन उत्री गया, करने महाराज के आवे अमारा बाजु जंगल मा जोओ, आगड, अरे के आनी अंदर तो आ घंगोर जंगल, अंधारु जंगल, अत्यार जवाई, हालो पाछा काले हवार जोशू, महाराज के आमे तो जवाना, आवे महाराज जा, ए जहीरामदासे जोई, एटले अने हेत थे ग्यू, पछी ये परिवार ने हेत थी उन माराज न्याथी चाली निकड़े आता, अने चाली निकड़े आ, त्यारे जहीरामदास नेनी माये किदू के बिजदियो सभार मा जोई, निलकंटवर नी मड़या नहीं, अने त्यार जहीरामदास जाई छे, अने माहराज ने 20 दिवसे भेगो थाई छे, 20 दिवसे भेगो थी ओन माहराज ना चरण मापणिन के प्रभूता में चालो मारा माबा प्रड़े छे, कोई खाता न थी, पीता न थी, मारी बेनो बुखी छे, माहराज के देहना सबंदी ने छोड, मंदियोत बदा स्वार्थी हो है, के तो रोवेन कूटे एने हूँ, आ जगत्वा सर्जायुते दिनो आउँ छे, पनोला जैरमदास ने रदैमा यहुचे, कर वर्निन लई जवा छे, माबाप पन याद आवे छे, बेनो याद आवे छे, पजी माहराज ना माथे आत्म क्यो समाधी करावी, अक्सरदाम बतावियो, तेर वरी थोड़ी टाडू थियो, पई पाजो माहराज बेगालवा माण्यो, पाचा बेतन दी थाई, नेरले ओली माबाब दैया दावे, माहराज तमस आलो पाचा, मार गेर आलो, मार रडेशे, बाप रडेशे, आम तेम करे, माहर आज के देना सब्बंदी माँ प्रिती ना रखाई, तारे सुखी थाऊँ छे, अमे घर छोडी निकडिया छेटले सुखी छीए, तारे अमारा जेवु शुखी थाऊँ होए, तो छोडी दे, पाचो माराज पावर पूरेन, पाचो आले, पनेने पांत दह दी हुदी तो ग गर जी आदावतु दू, भगवान बेगा दा तो ए घर आदावतु दू, बोलो, एनी जेगे भगवान नी कृपा के वाईने के आजे विश्विश्वरस्ना जुवान ड़ाओ, निकडियी जाई, भगवान भजवा माटे, उना दितानन स्वामी के आज महराद नो सरोपरी पनुछे नाज मोटा साधनु प्रगट पनुछे, प्रगट पनुछे, अहीं आवेला मुमुक्षुने सु आप्पा मावेश्य, सु एने कोई सारी गाडी प्रोवाइड करवा मावेश्य, सारी पथारी आप्पा मावेश्य, सु एने सारा भोजन आप्पा मावेश्य, चा जंडलमा जंबन वही छे, नथी पोतानी पासे कोई प्राइवेट वस्तु राखवानी होती नथी प्राइवेट पईसा राखवाना होता छताय पन, हाँ, ये जेटलो सजाग होय, येनि इंदर जेटली सावधानी होय, जेटलो ये महराजने मोटा पुरुष्णे वफादार होई एटलो ये सुखी रहे एटलो ये टके जहारे नी वफादारी मा क्या खामी उभी थाई जहारे नी जाथे निस कपट तामा कोई जिग्या एक कपट ना पड़दाव सरू थाई त्यारे बद्दीजरी ते सुख्यो रहे लो ममुक्षू पन मेरू परवतनी टोज उपर ब काम्पड ये जगनात्पुरी माहराज आवेशे त्यारे जगनात्पुरी आवता पेला खाडी आवेशे और ऐ खाडी उत्री ने माहराद Detective of Gene वेला मारा जे जैरम्दास ने की दुखतू नौका खोड़ी है मारी माते आपड़े आम जैए हामे कांठे आ जैरम्दास खोडवा गियो पैस आगा था एनी आरे महारा तो त्यागी है था भाव करावारियो नावडा वारा जोड भाव करावर केटलाम लई जो सो ओलो के पांच नहीं चार मा त्रण मा आम भाव करावरियो यहामा धरी खाडी मा ओट आवी ओट आवे एले पानी बदू नीचे जतु जाए ओछू जाए एले बहला नावडी वारा तरत बदा नावडा वारा उपाडवा माड एले महाराद ने तो एक नावडाम बेही गया महारा तो फकड गिर्दारी बेही एक नावडाम आलता थी गया अने ओलो जै रामदास नावडू नक्की करें बदाए नावडा जतारी आवी निल कंठवर नी ना मड़े फरी खोई बेठा रतन जोई ते अड़ दे हुदी नावड़ुगी यमा बेठेला देखाया जटा दारी हां आम ग्या छे खबर तो अतीक जगननात पूरी बाजु जवा निकड़ा रस्ताम वातो थाती ती एडले ए पची पाछो बीजे दीवसे चालता थाया छे त्यारे ए पन महरादनी साथे भेडो दूर चालतो चालतो महरादनी पाछड पाछड जाई छे ए कपीला श्रम्थी निकड़ो छे त्यार्थी महरादनों पीछो करे छे जे अईयागड कथा अध्याहार छे पन हरी लाम्रु तादीक ग्रंथो ने बीजा ग्रंथो मां जे कथा उपलब्थ छे एक था में तमने की दी अने आजनी जे कथा आवे छे एक कथा मां आ कथा जो सांबड़ेली होई तो एनी अंदर थोड़ीक एक कथा आपड़े सांबड़िये त्यारे पूर्वा परणों सबंधरे एटला माटे मेया चरीत्र बीजा ग दालता त्यारे महराद नी साथे में तमने की दू महराद नी साथे तो अनेक एवाद दिव्यत तनुधारी मुक्तोपन रहता सतत सेवा मां अक्सर ना मुक्तोपन रहता महराद नू आखू वन विच्रन आक महराज प्रगट थया ते दिव से अक्सर धम्मा थी महराज आव जहीने मडशे लाड़ू बान जिवुबादिक भक्तो ये भक्तो तो महराज प्रगट थेया ते दिनू आखे आखी ये लोको गेर बेठा जोए छाकू लायु टेलिकास्ट अध्यार आ चरीत्र अजू महराज गटपूर नथी पोँचेया पण ये जोए छे किटला बदा स्त लूचल ये बदाए अकसरदम ला मुट्व पोड़वां बैठा भादरामा बैठा बहता लाईाँ जोए मुक्तानन सुम्ही बदू लाई जोए लोज्मा वार्टो इन भेठास कीourtहाए किया रहावे कियाया वेह रहावे है अखू लाई जोए ग्या लाई जोए चए ढ़ं कहावत जोई दिव्यतनो दरीके सोई श्रीहरी संग रहत सदाई श्रीहरी संग रहत सदाई पल एक दोर कबुन जाई भक्ति दरम बिन जीय जग जेता स्रीहरी कुना कबुरुचत तेता त्याग वैराग्य तन रखत अंता ताकरकरी मगन रहंता भक्ति दार्म कहावत जोई भक्ति अने धर्मा दिव्य देहे हम्मेशा स्रीहरी नी साथेज रहता छैने साथे आगड़सू लख्यू एका की चालता पन भक्ति ने धर्म दिव्य देहे पताना पुत्र नी साथे अखंड रहता एक पड़ वार पन क्यारे दूर जाताने जगतना जे जीवो मा धर्म ने भक्ति न देखाई ते स्रीहरी ने क्यारे गमताने त्याग औने वाईराग्य अत्यंत राखता यने लिदेपोते आनंद मारेता बँसरसवात्चे जगतमा जे जीवो मा धर्म ने भक्ति माहराज जोता ये माहरादने गमता अने जे मा धर्म ने भक्ति न होय ये मारादने गमता नोता तोसु आज थी बसो अधीसो वरस पेला मारादने धर्मन भक्ती वाड़ा गमता ना होये ना गमता तो आजे काई मारादने रुची बदले गया शे? ना भगवान स्रीहरीनी रुची त्रिकाडा बाद्धित छे त्रणेव काड माँ समान जू रुची छे एनी रुची सवारेन सांजेस जुदी न थी होती मारे इंटमारी जे येमने रुची एकने एक मात्र रहे छे येमनो भाव एक सर खोज रहे छे धर्मने भक्ती वाड़ो ज भगवनने वालो छे आपने भगवान गमेवा थावु छेक दुनियान गमेवा थावु छेक दुनियान गमेवा थावु छे। जीवने दुनियान गमेवा थावानु तानबो जाचू छे। भगवानन गमेवो थाव। एवो केदी आपने निर्धार थेओ। आपने एवो निर्धार थो मारी पत्नी न गमु एवो थाव। पत्नी न एम थाई मारा पती न गमु एवी थाव। दिक्रा दिक्रियों ने अमें गमी जी ये माबाप एवा थे ये माबाप मने गमे एवा दिक्रा दिक्रियों विचारे के ये मने गमे एवा उँ वर्तु एवो थाउ पना जीवने क्यारे ही पन आ दुनियाने रिजावा माटे आ दुनियाने गमे वो थवा माटे नी मेनत करे पन भगवनने गमू एवी मेनत थाई धर्मनी वात अमे तो साधू छीये धर्मनी वात करिये धर्मनी मरियादानी वात करिये तो पन अमारा सुधिये वी वात आउती हुए कि स्वामी धर्मनी वात तो बराबर छे तमें साथू छो करो पन अत्यारे दुनिया आम छे, समाज आम छे, बदै आम छे, युवान होई, आ होई, ते होई पचास जातना तो आर्गुमेंट होई पचास जातनी तो रजुवात होई पोल करवा माटे, धरमने लुलो करवा माटे, अत्यारे यूग आम चाली रियो छे, अत्यारे आ प्रकार्नी मेंटालिटी होई, अत्यारे आवीरीते हालू बडे आवा बधाय, नुष्खाव आपड़े जे खोडिये छे, ये भगवानने गंबा माटे ना नथी, जेने येने लुखु करूज पड़े, जेने जगतने गंबानों छूट से, त्यारे भगवानने गंबानी सरुवात थशे, जगतने गंशू, और भगवानने गंशू, कोई दी बनवान नथी, जगतने रिते चाल्शू, और भगवाननी रितमाई बढ़शू, कोई दी बनवान जहने भगवानने राजी करवा हुए येने जगतने रीतने छोड़वीच पड़े येने अंतरदस्टि करवीच पड़े उन भगवानО भक्त छू उन भगवाननो संध्ग चू मारी क्रियावी नँ हुए मने आउँ बोलू, मने आउँ नाचवू, मने आउँ जोऊ, मने आउँ सांबडू, मने आउँ स्पर्ष करू, मने आउँ खावू, मने आउँ सांबडू, नो गमे, नो चाले करण के मारे तो मारा महरा महरादने राजी करवाश हस्ता हस्ता मुझने देखी आनंद पामे मुक्तानन स्वामी के मारो नाथ मने जोए तो मने जोईन आनंद पामी जाए आपने कोई दी ओओ के आपके पावर न चड़े के मने जोईन मारो नाथ राजी थी जाए आद दुनियाना हाव हाड मासना चामड़ाना गमार और अग्णानी लोकोने राजी करिये, जे लोको आपने काई देवाना नहीं, कदाज मर्शु तेर एक फुल नी पांखडी मुकी जशे उपर, बिजु सू करवाना, और नाइन बार मंदी लाडवा खाईन खंखेरीन छू जीवन जानूछू, राखो छो खबर सारी, जीवन जानूछू, मरो गर्ब वास त्रास टाड़ेव जीवन जानूछू, जेने आपने लक्चोरासी टाडवाना पोताना माथे लिदी, जेने राम पातरो आपड़ा पोताना माथे लिदा, जेने अंध कार्णी करोडो विछ वेद्नाव पोताना माथेली दी ए परमात्मा ने गमु एव थक युँ बिलकूल तानने ये तो मुरक छे। येने तो असत्संग मडेओ, चिंता मनी मडी, पन बाड़क ना हाथ मा गुनादीता नन स्वामी के चिंता मनी तो छे, पन बाड़क ना हाथ मा छे, माटे वाला भगतो तमे नहुं राजी करवा माटे गनी मेनत करिये छे, नथी करता येम नहीं, पन जु आपड़ु सोटका लक्स थायू छे, उंडू उत्रीन विचारो, के सोटका आपन नेम धाई छे, के माहराज नेज गमू, मोटा पुरुष ने गमू, बस मने बीजा कोई नी काई परवा न थी, माहराज, और मोटा पुरुष जे ने अखंड धारीरिया छे, ये मारी पर राजी छे, आखु ज हाई के मरी जैद मारे चिन्ता ने जाओ, ये बाडवाई न जता, समसान माई न थी जता, हगो भाई, एक थाडीम जमतो ओए, न थी जता, जे भाईयो ब्यानो एक घरमा उचरेला ओए छे, ये पन एका बिजाना मरान ने लगन प्रसंग मा न थी जता, एवा समाज ना एवारो थ्या शे, तो पन ये जगतने हजू आपणेर गंबू छे, गंबू छे, गंबू छे, ना टे भगवन ने जन गंबू होई, धर्म वाडो थाई, विचारे मारो धर्म क्यों चे, विचारो, विचारो आपणे महरादना के वाई ग्या, कंठीना दोरा ब्यक गडामा मुक्या तिलक चानलो करी दिधो कथा हां बढ़वात्यार व्यसिग्या ओनलाइन हामे केवाई ये छे बहु उत्तम स्रोताओ आपड़े बधाई हुँए थी कथा करूछू कथा वांचूछू केवाई आपड़े बधाई एक सारा संध पन विचारू तो जोईये मारें तमार धर्म आपड़ी अंदर केटलो छे धर्मने पाड़वानी आपणने तमन्नाने इच्छा केटली छे पोत पोताना धर्म बीजाना धर्म पाड़वानी जरूर नथी तमारे त्यागीना धर्म पाड़वानी जरूर नथी तमार धार्नापननाक चांद्रायन करवानी जरूर लुक्ति विरुद्स आच्रण बिजी रितनु शास्त्रमा बतावेलू होयं थी बिजी रितनु आच्रण न करू आटलू करो ने तो करोडो चांद्रायन अच्छे आटलू करो तो करोडो धारना पाल नाच छे जिन नथी खावा जे उए न खाव करोडो धारना पाल नाच छे करोडो धर्मक एटलो थोडोक छे एटलो धर्म नथी पाड़ी सकता आपड़े एटलो जो नथी पाड़ताद आपणे भगवन गमवानी इच्छा नथी जगत नगमवुशे और भक्ती न देखाई भक्ती तो गनुविदी आपड़े करता ओई ये भक्ती तो होई पन मोट्टे करिये बार कर लाखने दोन करिये अनुष्ठाने करना किये जन्मंगल ना पाठे करिये वंदू ना पाठे करिये बद्दू करिये भक्ती तो करिये पन वलो बाया वीनानी भक्ती महाराज के धर्मे रहित भक्ती न करवी ना पाड़ी माटे धर्मे सहित भक्ती करिये थेए आपडा करोडो जनम लिधानय करोडो जनम आपड़े भोगवेया करोडो जनमने करोडो जनम ना दूक आपड़े भोगवेया अने दरहेख वक्तिय आपड़े ताने कज राखिएयो जगत में राजी करवान। Congress I am a ये मोटो उपकार करयो नथी काई देवानु बाकियेशे को कोखतनु दै दितुछे लेवानु बाकियेशे लई जशे जगत पाटलूँज काम करेशे पन राजी नाथ ने करो राजी पीवडा गन्षया माराद ने करो एने गमे एवो धर्मने भक्ति आपने पाडिये श्रीहरी ने क्यारे गमता नहीं और गमता नथी त्याग ने वैराग्य माराज अत्यंत राखता एटले सदा आनन्द मा रहता जेने आनन्द मा रहुआ येने त्याग राखो और बिजो वैराग्ये राखो त्याग ने वैराग सदा आनन्द मा त्याग होई एटलू भग्वि उठीना लेव छोड़ता शिखू एलो जैर ना होए तयारेनू दूख ना थाई दूख ना थाई गाडी ओई तो इधोड़ी चालवानी प्रैक्टिस रखी ओए तो गाडी जाए तेदी वाणदो ना आवे मोटा मोटा बेड होए पन भोय हुआ नी टेव थोड़ी राखी होए तो क्यारेक बेड जतो रहे तो वांदो नो आवे काजु बदा मेवा मिठायो पड़े आवे पन क्यारेक बाजिरना रोटलाई बेया खादा होए तो यवा खावान आवे तो वांदो नो आवे आवे एटलो भोगवी ना लेवू, त्याग करता सिख्वू, त्याग, जिटलो आपणे सुखी थाउएने, तो जीवन माँ जिटलो त्याग आपणामाँ वच्छे नेटला आपणे सुखी होईशू, तम्मे जेने सुखी जोता आषो जीवन मा तमें बराबर साच चो शुखिया मदमाई शुखि वय मानधा, कि सदा इतपनी साम्ति राखें ये शुक कहीं जोतु होए तमार सत्ता जोती यसे तो प्रोब्लेम थावानों सत्ता जोती यसे यहले दुखी करनके सत्ता तो किटली एक सत्ता होए और तम्हें त्रण लाइकात वाड़ा हो तो गमीत एक नेज मड़वानी सत्ता जोए चले दूखी और बद्धी सीटों पर लाइकात वाड जा जा चा शे एक स्टी टे वी छे के ज्यां लाइकात एओछी और एने मेडववा वाड़ा पन उच्छा ज्यां सदाई व्येकेंसी व्येकेंसी खाली ने खाली, सदाई खाली, एवी एक स्थीट छे, भगवन भजवा, धर्म पाडवो, त्याग राखो, वैराग राखो, नियां बदी हाइवे खुल्ला छे, तम तो मार जेटली स्पीड मां दोडवो एदोड़ो, और पदार्थ मेडववा छे, सत्ता जोये छे, रूपिया जोये मान मुटाई जोये छे, मारू आम थावू जोये, मारू धार्यू थावू जोये, अमा तो हज़ारो छे, हज़ारो छे, और बदा दुख्यात थावाना, जाजो ट्राफिक थाई थाई शू, दुखित थाई बदाई, कोनी गाड़ी चाले, एना करता खुल्लो हाइवे छे त्याग वैराग नो अलवा माड़ो गाड़ी उभी नई रे सिद्धी पोंची जो से मारा जुदिन सदा आनन्द मा सदा खूस त्याग वैराग खावू मारे आउज खावू जुए एटले दुखी थेए ठाडी मां खिचडी आवे दुखी थेए मारे जंबा ता बाद दाल आवी कैई खिचडी आवे जंबा मा दुखी पंजो त्याग ने वैराग्याणों थोड़ू काम ध्यान राख्ये कस्छे आवे जे खाद थुए थसे तो आखरे कच्रोज अहीं सु दिच्छे आटलो विचारीन जो थड़ू चलाई लिए सदा सुखीलो पन वाद करवी हाँ बढ़ी बदू सेलू छे पन जो आउँ राखिये तो महरादनी जेटला आनदमा आपड़े पन रिए भगवान ना भक्त सिवाईना जे अन्य नर नारी ओहाई तिमने पोते विचार करीने पसुना समान जोता है हरी जन बेना जो रहे नर नारी पसु समसो देखत विचारी ता संग प्रिताना करत कब हो ता संग प्रिताना करतकबहु जद पेन्रुपद्रनाध्य होय तबहु जद पेन्रेपद्रनाध्य होय तबहु हरिजाना बेना जो रहे नरनारी जबरी बात करें भगवान ना भक्त सिवाईना मुक्तानन स्वामी कहा है भगवान ना भक्त सिवाईना जे अन्य नरनार्यों होई तेमने पोते विचार करीने पसुना समान जोता हता भगत ना होई ये बदाई स्री जी महाराद नी नजर मां के वाचे पसु जेवाचे स्री जी महाराद ने पसु सब दजने महाराद नी डिरेक्टरी मां बहु अप्रईलों चे वचना मुरुत्त में जो वचना मुरुत्त नी अंदर महाराद ने कहीं के वह न महाराद के तो पसू जेओ छे आउज कई देशी दो महराद नी नजर माँ पसू जेओ छे ढोर ने बेहर खासे जैने भगत नथी ने ये तो बेहर खासे एवा नर नार्यों बदाई बले कोई राजा के धनाट्य होई पन क्यारे एनी साथ हेत ना था श्री जी महराज रूपियाना वेचान श्री जी महराज कोई आ लोख नी बुद्धी ना वेचान न थी श्री जी महराज तो पोता ना भगत ना वेचान छे आपड़े एना तो ये आपड़ा श्री जी महराज नू समर्पन येवू छे आपड़ू एक टका समर्पन येनू 99% समर्पन 100% ये करे आपड़ा थी 100% स श्रीजी माराज राजी पवपे 100 का अपने धर्म थाई एकड़ी बहत पनो नौवगवानध का भगत माहराज आपड़ा थाई छे त्याळे1 ठीन तोट का आपने भगत पना थाई छे महराजं ने पास तोडू करिये महराज सांबढ़वा छता पन भूलीने करसू माटे पोताना आत्माने जगाडीने मारें तमारे केवानी जरूर छे के जगतनी मोब छोड़िये जगतने राजी करवानु छोड़िये महराज राजी थाई यहू आपड़े करिये आवा अत्यांद समर्थ औने गनाज निस्प्रु श् आदी कुर्मन आमनू तिर्थ चे त्या महराज पदार्य आछे त्यां बहु मोटू प्राचिन दीर छे यह मंदीर मा कुर्माकार सिला-स्वारूपय कुर्म भगवाननी मूर्तीKA अने मुर्ति नी बाजु मा गोविंद राज एटले के विष्णु भगवान एम नी मुर्ति छे अने तेमनी समी पे भूदेवी अने स्री देवी नी मुर्तियोपन छे साथे साथे आ आदी कुर्ममा महाराज पधारे त्याथी महाराज पछी दर्शन करी अने हरीचरितनु सागरमयनों उल्लेख नथी पन बीजा गरंथो मा छे कि त्याथी महाराज दर्शन करीन गोदावरी अने कृष्णा नदी उत्रया अने ए उत्री ने पन्ना नुसी तिर्थमा गया पन्ना नुसी तिर्थ पन्ना नुसी तिर्थ एउँ छे आ तिर्थनु महात्मय के ज्यारे नुसी भगवाने प्रहलाज जिनी रक्षा करी अने हिरन्य कशी पुने मार्यो ए हिरन्य कशी पुने मारी ने नुशी भगवान जे जिग्ये आव्याता ए जिग्याने पन्ना नुशी केवाई छे त्या अगड भगवानने भोगमा सर्वत धरावाई छे त्यां गड भोगमा सर्वत धरावाई छे पहाड उपर आ मंदीर छे परवत छे लक्षमी नुशी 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 न अहीं मंदिर मा भगवान नोशी जी ने धातुनी मुखवाडी मुर्ती छे, संख वडे अर्धू सर्वत भगवान ने पूजारी रेडे और अर्धू प्रसात तरीके सवने आपे, नीचे सर्वत डोडाई पेलू, एटले ये सर्वत ना कारण नीचे बदू चिकनू थाई ज ये जिग्या चिकनी थाई पन आश्चरे नी वाते के सर्वत होई, एटल अंदर खांड होई, चिकास होई, त्या माख्यों आटोमेटिक थाई ने भारतमा, माख्यों बोलावी ना पड़े आविज जाई, नेनू जन्मजात घर छे, एटले त्यां गड सर्वत डोडाई न माग मासमा एका दसेदी पूर्णी मासुदी त्यां उच्सव थाई जन हजारो यात्राड वो त्यां दर्शने आवे छे, आ वात बिजा ग्रंथोनी अंदर आपन्ना नोशी तिर्थनी छे, माहराद त्यां थी आगड चालता चालता एक गाडवन मां माहराजे प्रवेश क करेओ, त्यांन होया है त्यां माहराज साथ जी कथा अद्याहारार छट जैयराम छे जैयराम पेली प्यल्हा जंगल मां बीक लागती पन ओवे अन्य बीक मटी गी छे आणने माहराज नोप्रता पें जोही लिदो येड़े माहराज निई पाचड पाचड श्डः चालत प्र viewers फ्सपड, पनी महराज गांद पाराज नौन निमदोरन करका एक पूंग अंझ सवतलिया कैटाकन महाराज उतला. निलकंड वननी क्या जाई छे ये जैरमदास थी पूछवानी इम्मद नथी चलती क्या जाऊ छो प्रभु आवे कई बाजु जवानू छे कारण के एन एक वार प्रतिती थेगी ती का निलकंड छे ये तो भगवन छे अने पाचु रस्ता वच्चे कोई पन गाम आवे कोई पन स्थान आवे तो कोई जिगे माराज प्रभेश करतानो ता सीधे सीधा चाले आजेता ता नाई पाछड पाछड चाले जुतो तो त्या आगड चालता चालता मानसपुर्णी नजीक आवे त्या रे जहीरामे एव जानियु के अहीं पन काईक मने नव अनुभव बगवन कराव से खरा ये ले वर्नी ये मानसपुर्मा प्रवेश करयो ये अई आधारानन स्वम्यपन लखियु छन मुक्तानन स्वम्यपन लख्य सत्र धर्म एनु नाम अतु श्रीयरी दूर सुधी चाली ने त्यां पदार्या त्यांनो राजा पवित्र हतो तेने अपार अन्नक्षित्र बंदावे हता त्यां कोईपन अन्नार्थी आवे तो तेने भाव थी भोजन आपता कोई पन अन्नार थी आवे, राजाय पोताना मानसपुर्णी अंदर अन्नक्षेत्रो खोली राख्याता कोई पन अन्नार थी आवे, साधु आवे, एने जमाड़तो महराज जयरे मानसपुर्मा पहुँचिया चे त्यारे सव प्रथम मानस पूर मां जारे प्रवेश करयो त्यारे बारना भागनी अंदर बीजा ग्रंथो मां कथा छे कि बारना भाग मां एक मोटो वर्ड जोयो तेमनी त्यां उतरवानी इच्छा हाती पन त्यां बदा बहु वही रग्यो उतर्या ता एला भगवाने पोतानो विचार फेर वेवयो माराज कि आपने आब बदी अडबंगी प्रजा छे नियारे वु न थी एला माराज राजानो जे बगी चो हतो ए बगी चानी अंदर त्यां ग्या एमने जोईने बगी चानो जे माडी हतो ए पासे आवयो एने अवार नवार गना बदा वैराज्यो नी जमातो निया जोईली और रंग डंग पना माडिये बव हारी रित जोएला बव परिचीत तो क्यों वैराज्यो केवा होई जोग्यो बदा देखातावय जटा धारियो पन होई केवा बुंडी भासाव बोलतावय जोरे लोको पासे दी पाका सिधा पड़ावतावय राज्येना कोठार माथी पन हग करीन मागी लावतावय खाई पीने मस्त रेतावय भांगना पानू पर चलमनी फुको लगावीन अमलने घाटो अने पसी यहने फुकतावयन पीतावयन जमा पार सुथी में जे वैराग्यो जोया जे जोग्यो जोया एवा निलकंठ न थी निलकंठ तो आतो कोपी नूपर मुरुक्चर्म विटेलू छे माथा उपर जटानो मुगट सोभे छे विजडी नी जयम चमकारा करती मेहक श्याम सरीरू पर जनोई सोभे छे कमडनी से क्रोश छे पन सक्ति गजबनी देखाई छे मोख उपर ब्रह्मचर्यानी आभाथी आखी दिव्यतानो अनुभवने आभास पेला माडी ने थाई छे किसोर अवस्था छे छताई चित आकर्शक मुर्ति यती एटले वोला माडी न लाग्यू कातो कोई महा पूरुस छे आ इस हामुजोरिय हैं ते निलकंथे कैईू निलकंथ मारा तो काई ना बोल या पन ओलो जही रामा तो नी बोलेो के ए पशु जे ओ हूम हामुजोरियो चे एमकरी न हलावयो औने जयारे ए चमक्यो बिए हाज जोड़ी दिदा जहीरामने लाग्यू कातो पशु न तारो बगी चो पावन थेई गयो, जैयरामदासे बदी परीचे आपयो, अमारे इंग उतरवू छे, माडी हजू स्तब्द जतो, पन जैयरामना सब्दे जागयो, सब्दो नो भाव भाव एने पिखानी लिदो, और तरत जैने तियां का निलकंट वन्नी ना दर्शन करे आन क बले पदरः प्रभू हों, तमारी जपराज ओतो तो, पलो जैयरामदास के आपया थी ओड़के का प्रभू छे, पन मुमुख्षू है ने, ये भगवान ने ओडखी ले, मुमुख्षू ने कैई क्योना पड़ का भगवान छे, पन मुमुख्षू ओडखी ले, यहले ति प्यू भगवन थोड़ू यहनू जम्या भगवन ना दर्शन करीन बहु खूस थाई गयो छे पच्छी एने जही ने राजा ने समाचार आपया क्या आपड़ा बगीचानी इंदर एक बहु मोटा जोगी आवया छे आज सुधी में एभा कोई जोगी जोया नथी तेरे राज पोताना सैन्य साथे पोताना मानसो साथे करन के मुमुक्षु होतो यह दर्शन करवा माटे यह दोड़ी ने सामय थी तियां चाली आवयो पोताना बदाही मानसो साथे जहरे आवे छे अन्ने राजा यह जहरे महराद ने जोया महराद ध्यान मा बैठेला आता निलकंट वर परशुदी विचारी रियो, राजा विचारी रियो, क्या कौन छे, आ कोई सामान्य व्यक्ति लागता ना थी, आतो सिव जी स्वयम आवे हो येव लागे छे, आउ राजा अनुमान करवा लागे ओ, एने वर्नी गना मोटा जनाया, अती बड़े ताकू देखाए, वीननती करे नीज पास रखाए, एकांत मेरा खेकर बावा, एकांत मेरा खेकर बावा, अती त्यागे तपस्वी रहावा, अती त्यागे तपस्वी रहावा, अती बड़े ताकू देखाए, राजा ने बहु मोटा लगया वर्नी बहु मोटा लगया एटले एने वर्नी घना मोटा जयाने विनंती करीन पोता नी पासेज राख्या वर्नी अतिसे त्यागी एने तपस वियता ते थी तेमने एकान स्थान मा बाव थी राख्या एमने कि दुख तमे मारा राजमिल मा पता त्या रो वर्नी के उँ राजमिल मा रहतो नथी मने एकांत जग्या जुए उँ ध्यान नो अभ्यासी छू मने वस्ती गमती नथी मने जाजा लोकोनी वच्चे रेऊपन गमतू नथी मने बवप्रकार ना मेवा मिठाईयो के सत्ता के संपत्ति गमती नथी उँ एकांत मा आटे तमें मने एकांत जग्या आपो राजा या वर्नी नी विननती शांबडी एकांत न अन्दर जग्या आपी पन राजा पाछा वर्नी माटे यारे अमने जोयू का तौं मुरुक्चन मा पाथरी ने बस ब्यसी जाई छे राजा ने थएयू का आतो स्वयम प्रभू आव त्यों ने ख्याची ले छे मने कैं बुलाताद नथी एवा जोगी छे एले राजा पछी एमनी माटे निलकंडवर नी माटे बड़ो तखत बेठ निकाजा प्रेमेदिये लाय के राजा ता उपरी हरी बेठे आई मुर्ति मनोहर देखी मन भाई मुर्ति मनोहर देखी मन भाई बड़ो तखत बेठ निकाजा राजा ए निलकंडवर नी ने ब्यस्वा माटे एक मोटू सिहासन लाविन प्रेम थी आपियो निलकंडवर नी के अमारू तो पुर्थवी छेज आसन छे अमे कोई मोटा सिहासन उमा ब्यस्ता नथी राजन आवा सिहासन तो तमने सोबे अमारे साधुने सिहासन न होई अमारे साधुने तो साधु आसन होई सिहासन राजाओन होई अमारू तो साधु आसन होई अने साधु आशन, साधु आशन ले महराजे किदू फाटेल टुटेल गोदडी होई, त्रोन नी जुपडी होई, त्यां पंच वर्त्माने युक्त ब्रह्मनिष्ट भगवानना साधु वात करता होई, त्यां कोई जीव ब्याशे, तेनू मन जुदी रितनू थाई जाए राजा, तारो भावस आचो छे, पन फाटेल टुटेल गोदडी एज अमारू आशन छे, अमे तो साधु आशन परसोबी है, राजा केछे, तमें खरेखर साधु छो, परन्तु मारा रदैनो आटलो भावस विकारो, तमने आ सिहासनो बंधन करेवा नथी, तमें तो राजा, खरेखर मुमुक्षू छे, में आगण पन जगन्नात पूरी ना राजा दिव्यसी माटे पन जेवात करीती, या त्यार्या सत्र धर्मा माटे पन कईश, के पोते दोसीत हौँ, एना करता पन करोडो गणू साधना ये जरूरी छे, के निर्दोशने ओडखवा, पो ये करू सारू छे, पन ये कदाच न थाई, तो एटली साधना तो चोकस करवी, के जे पंच विशाई माँ क्यारे चोटेलाज नथी, जैने पंच विशाई, ये फक्त भगवाननी इच्छा थी देह निर्वाह पुर्तोज जैनो पंच विशाई खोराक छे, बाकि पंच वि ये धारे त्यां वृत्ती ने लईजिन पाछी संकेली ले चे एवा महा पुरुषोन जे ओडखवा, ये ना थी मोटी बिजी कोई साधना न थी, आ लोकमा थी पृती तोडीन भगवाननी मूर्ती माँ थाई जाई ये साधना तो साचीच छे, पन ये ना थी करोडोगनी प अती द्रड मन करीने चोटी जवू, येना वचन नियंदर अती द्रड मन करीन रेवू, येनी रेंज नियंदर हम्मेस ने माटे रेवू, येमा सदाई निर्दोषने सर्वग्ये पनानी बुद्धीने किडव्वी, ये सवथी मोटी पेल्ली साधना चे, ओलू तो थसे नहीं थाई, क्यारेक कोई वखत ममुक्सो विचारेक मारी अंदर आटला दोस छे, नमारी उम्मर आटली छे, एटली उमर मा आटला दोस टडी जसे, येम क्यारेक आम इसाब करशो ने, तो कदा अच एउज रिजल्ट आउसे के खबर नहीं, खबर नहीं सूथ अशे, ये येमा अचड बुद्धी केडविये के आमा तो नथीज, उम येने मडेलो छू, येने मने पोतानों करेलो छे, हूँ भले नथी पोंची सकूएओ, पन जे पोंचेला छे, एना हाथ मा मारू कांडू छे, एना बड़े उम पोंची स, आस्तरा जेवी कोई वात नथी, बहु मोटू काम करेशे, जगत माई करेशेन, आध्यत मा मार्क माई करेशे, ओड़ खान बहु अंतसत्रुनु जोर वधारे होई के ओछू होई आपने जगतमा प्रीती ओछी होई के वधारे होई आपना थी बेद धर्म ओछा पड़ता है के वधारे पड़ता होई पन जे निर्दोस छे एने ओड़कवा एना थाइन रेवू एनु काई थोड़ू खमबू पड़े तो खमबू निया मन्नु धार्यू मुकू अने ये वाडे येम वड़ू सेजे सेजे तरी जेशू कई करवानी जरूर नहीं पड़े एव उशे शी दोई साप छे अहीं थी इंडिया जवू होई उड़ीन जवू छे तो पांखो आपड़े लावी पड़े साधना चे कोई लावी सके साधना करो एक करेच वस्टेलियानी अंदर में गिया ता ते एक बाए बताविया एक जिन्नो फोटो आमारा गुरू बावी वरस्ती खेचर विद्या सीखवानों प्रयास करेशे तो केटला वर्शे सीख्षे तो क्या वे ब्यापाच वरस्नी साधना बाकी छे पजी खेचर विद्या सीखी जशे तो उड़ी नहीं वस्टेलिया एक चमची बाद खाईन दूद खाईन जे कईन करता आशे खबर ने यहने सीख थाईक ना थे महाराद ने खबर यहने खबर खेचर विद्या आपड़ी इंदर ताकाद होए खेचर विद्या नी साधना करिये वाधो नहीं करो पन भला खेचर विद्या सीख थाईक ना थे पन प्लेंतो सीथ छे, निया पट्टो बांदीन बेहीतो जीए, एम आपणे पंज विसेईनी प्रीती टूटी के ना टूटी, खबर न थी, साधना चोक्कस करवी जोए, निर्वाशनिक थवा साधना चोक्कस करवी जोए, आपणों मार्क छे, आपणी रुची एवी पन सारंपुर्णू दस्मूतो हाथ मां हवव जोए, एवा साधूनी बेगा पड़ियो छे, पांच खाचडा खाई छे, जे प्राप्ती एने थाशे, एज एने थाशे, मुरख मानस एक एवाई, कि जे एक हाथ नो लाडवा तो अगरो छे, मडी गयोत मडी गयों, ना सवानोच छे, जे सेलो होई, ये तो राखिया हाथ मां, तो तरत मड़े, तो एवो एक लाडवू छे, कि जे क्यारी छूटे एवो नथी एक छे, निर्दोस ने, एवा महापुरुशो ने, ओडखवा, येमा वुरुत्ती स्थीर करिन राखवी, ये वाड़े हम वडवू, ये जेम केम हाचू मानू, येमा केरे दोस कलप वोर नहीं, ये निर्दोस छे, भगवान ने मड़ेला छे, एने वुम मड़ेलो छू, एना थीव उन त्यां पोंचीश, आब आजू बजू मारू काम चालू छे साइड पर, थीव थीव, खेतर मा उग्यू तो उग्यू, न पुडो करे, आम करे, आम करे, भगे थाकी, घ्यो, थाकी जैन, आटलो टूको छे, सिद्धू ज, अने जो पेलो मार्ग ना पकड़न खाली, आ मार्ग पकड़शे ने, तो ये ओलो मार्ग पकड़ईच जेवनोंचे, पंजविशे माथी रेती जेवू लुखू थोवनों म मार्ग पकड़ईच जेवनोंचे, जो आ बाजुनों मार्ग पकड़ःए दो करन के वा महापूरुस मां जो प्रिती थाई, महापूरुसों करसे शू, आ लोक मा थी प्रिती टूटेन परलोक मा थाई, एवू एने तान हो, एवू करसे, एले सत्त्र धर्मा राजा एटलो ममुक्षू छे, कि एने एटलू ओडखाई क्योका निलकंडवर्णी निश्प्रो हो छे, आ निलकंडवर्णी साचा जोगी छे, मारा दर्बार मा आव्या छे, ये निलकंडवर्णी ने केछे तमे कुरूपा करीना सिहासन ने स्विकारो, हात आमे सिहासन छे येने पावन करो प्रभू, अने त्यारे भगवानेना भावने वस्थाईने माराजेनी उपर बेठा, अने वर्णी नी मनोहर मुर्ती जोईने राजानु मन लोभाई गयू, आवे निलकंडवर्णी राजाने गणवद उपदेश आपसे, सत्तर धर्मा राजा अन्नक्षेत्र खोली ने बेठो छे, पनोजू एनी पासे ए विवेक न थी, के गाई कौन छेन गोधो कौन छे, एनी ओडखान, निलकंडवर्णी, आएक मुमुक्षुने आपप माटे पदार्या छे, मानस पूर्मा माराज बेठा छेन, सत्तर धर्मा राजा त्यां सामे बेठो छे, त्यांती कथा आपने स्वामी आवती का लागड संबड़ाऊशे, बोलो स्री गनश्या माराज नी जे